हेलो बच्चों, स्वागत है आपका online toppers adda में। तो कैसे हैं आप लोग? अच्छे हैं? आपकी तैयारी कैसे चल रही है? उम्मीद है बहुत अच्छे से तैयारी करे होंगे, उम्मीद है बहुत ही ज़्यादा अच्छे से मेहनत करे होंगे। तो अब एग्जाम का बहुत कम समय ब-, बचा रह गया है, मतलब 1 तारीख से आपका एग्जाम होने वाला है, 1 फरवरी से, ठीक है। और मात्र 2 महीना का समय बच गया है, तो आपको अंतिम समय में रिवीजन बहुत करना होता है, ठीक है। इसलिए हम क्या किए, जो आज, अ, आपको वैसे वैसे टॉपिक का हम अध्ययन करने वाले, वैसे वैसे टॉपिक को हम लाने वाले हैं। तो अब रोज आपका डेली 7 बजे आपका, अ, क्लास होने वाला है। इसमें हम टॉपिक वाइज आपको, अ, स्पेशल क्लास के रूप में देने वाले, जो आपके एग्जामों के लिए आपके रिवीजन के माध्यम से आप अच्छे से क्या कर सकते हैं, तैयारी कर सकते हैं। और बहुत ही अच्छे से आप इसको, इस टॉपिक को डील कर लीजिएगा ना, तो आपको मौर्य साम्राज्य से एक भी क्वेश्चन छूटेगा नहीं, ठीक है। इसमें हम लोग सभी शॉर्ट, अ, जो भी, अ, टॉपिक होने वाले सभी टॉपिक, जैसे जो भी शासक है जिससे संबंधित आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो सभी शासक के बारे में पढ़ने वाले हैं। प्लस जो मौर्य साम्राज्य जो क्वेश्चन पूछा जाता है, जो किसके अध्यक्ष, कौन विभाग के कौन अध्यक्ष है, वो सभी क्वेश्चन हम देखने वाले हैं। तो पहले हम क्या करेंगे, शॉर्ट तरीके से सभी टॉपिक को थोड़ा पढ़ लेंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, 10-15 ऑब्जेक्टिव देखने वाले, जो आपके एग्जाम में बार-बार वही ऑब्जेक्टिव पूछे जाते हैं, वो सभी देखने वाले हैं। मतलब एक क्लास अगर आप देख लेते हैं ये क्लास, तो आपको मौर्य साम्राज्य से या मौर्य काल से एक भी क्वेश्चन एग्जाम में नहीं छूटेगा, ठीक है। और अंतिम समय में आपको डरने की आवश्यकता नहीं है, और जितने टॉपिक है ना वो टॉपिक को आप क्लियर कर लीजिए तो आपका पूरा एग्जाम ऐसे ही क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अब अभी पूरे पूरा पढ़ने का, सिलेबस पढ़ने का समय नहीं रह गया रसगुल्ला, तो अब क्या काम करना है, छोटे छोटे जो भी महत्वपूर्ण टॉपिक सब है उस टॉपिक को हमको क्लियर करना है, ठीक है। और जब, जब सभी टॉपिक मेरा क्लियर हो जाएगा, जितने भी महत्वपूर्ण टॉपिक है, ये नहीं कोई भी टॉपिक को उठा के हम लोग पढ़ने लगे, जो महत्वपूर्ण टॉपिक है उसी टॉपिक को सभी जितने भी क्वेश्चन है सभी को हम लोग क्या करने वाले, डील करने वाले, ठीक है। तो चलिए क्लास को क्या, क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। एक बार सही बच्चे क्लास को क्या कर देंगे, शेयर कर देंगे, ठीक है। जितने भी दोस्तों के पास है, जो, अ, जिनका तैयारी बहुत ही मिनिमम, जिनको अभी एग्जाम से डर लग रहा है तो किस प्रकार तैयारी करें, उन बच्चों के पास ये शेयर कीजिए कीजिए ताकि वो सही बच्चे जान सके जो तैयारी किस प्रकार करना है, किस प्रकार से हमको सभी टॉपिक को डील करना है। ये, ये आप कर दीजिएगा ना तो सभी बच्चे एक शेयर से आपका कुछ नहीं बिगड़ेगा, लेकिन उस बच्चे का भविष्य आपका अगर एक भी नंबर आपके कारण आ गया ना तो उस बच्चे का भविष्य अगर अच्छा हो गया तो वो सब दिन तक आपको नाम लेंगे। इसलिए सही बच्चे क्लास को क्या कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं क्लास को, स्टार्ट करते हैं क्लास को। इसमें क्या है, मौर्य साम्राज्य जितने भी क्वेश्चन है सभी क्वेश्चन आपको क्या हो जाएंगे, बन जाएंगे अच्छे से, ठीक है। अगर ये आप लेक्चर देख लेते हैं, ये क्लास अगर आप देख लेते हैं, यहाँ पे देखिए हम लोग एकदम शॉर्ट तरीके से माइंड मैप के हिसाब से हम लोग सब चीज देखने वाले हैं, रसगुल्ला एकदम बेहतरीन तरीके से देखने वाले हैं। यहाँ पे देखिए क्या होगा, मौर्य पहले समझ लेते हैं मौर्य वंश का स्रोत क्या है, ठीक है। तो मौर्य वंश का स्रोत क्या है, एक तो हो गया आपका कौन सा साहित्यिक स्रोत हो गया, एक कौन हो गया विदेशी स्रोत, ठीक है। एक क्या हो गया, विदेशी स्रोत हो गया। इसमें साहित्यिक स्रोत में हम क्या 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 है? तो पहला है अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र अर्थशास्त्र जो लिखा हुआ है ये किसके द्वारा लिखा गया? चाणक्य के द्वारा लिखा लिखा गया है। यही चाणक्य कौन थे? तो चाणक्य का अगर देखेंगे दूसरा नाम, एक, एक नाम विष्णु गुप्त है, एक नाम क्या है? विष्णु गुप्त भी है, एक नाम इनका विष्णु गुप्त भी है, एक नाम इनका क्या है? कौटिल्य भी है। क्या है? एक नाम इनका कौटिल्य भी है। तो कहीं कहीं आपको विष्णु गुप्त, कहीं कहीं कौटिल्य दे देगा। और ये चाणक्य जो थे ना वो चंद्रगुप्त मौर्य, अगर देखा जाए तो ये चंद्रगुप्त जो मौर्य थे, जो चंद्रगुप्त मौर्य, मौर्य वंश के जो संस्थापक थे, इसके प्रधानमंत्री और राजनीतिक गुरु यही थे, ठीक है। अगर प्रधानमंत्री की बात किया जाए और राजनीतिक गुरु की बात किया जाए तो चंद्रगुप्त मौर्य के राजनीतिक गुरु कौन थे? राजनीतिक गुरु और प्रधानमंत्री कौन थे? यही चाणक्य थे, ठीक है। उसके बाद अगर देखा जाए इस मुद्रा राक्षस से भी क्या, ये मुद्रा राक्षस किसकी रचना है? विशाख दत्त की रचना। डायरेक्ट आपको ऑब्जेक्टिव बनेगा जो ये मुद्रा राक्षस किसकी रचना है, तो विशाख दत्त की रचना है, ठीक है। इसमें इसमें क्या किया गया, इस मुद्रा राक्षस में चंद्रगुप्त मौर्य को शूद्र बताया गया। क्या बताया गया? शूद्र बताया गया। उसके बाद बौद्ध और जैन साहित्य से भी क्या मिलता है? मौर्य वंश की जानकारी हमको मिलती है, ठीक है। उसके बाद क्या है, विष्णु पुराण से भी तो आपको क्वेश्चन पूछ देता है जो मौर्य सम्राट या मौर्य सम्राटों की चर्चा किस पुराण में किया गया है, इस विष्णु पुराण से भी हमको क्या मिलती है, इसकी जानकारी मिलती है, ठीक है। तो ये हो गया। उसके बाद क्या होता है, एक विदेशी स्रोत है। विदेशी स्रोत आपको पता होगा, ये मेगास्थनीज की इंडिका, आपको डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है, ये इंडिका किसकी पुस्तक है? मेगास्थनीज की है, ठीक है। ये मेगास्थनीज बताते हैं कि उस समय भारत का समाज सात वर्णों में क्या था, सात वर्गों में बटा हुआ था। ये मेगास्थनीज ये क्या कहाँ के है? यूनान के। कहाँ के है? यूनान के। और ये क्या है, ये, ये सीरिया के शासक सेल्यूकस निकेटर के यह राजदूत रहते, ठीक है। और यह किसके दरबार में आते हैं? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आते हैं और पूरे मौर्य साम्राज्य का इतिहास लिखते हैं ये, ठीक है। तो मेगास्थनीज, तो इनकी पुस्तक का नाम क्या है? इंडिका है। तो ये दो स्रोत है, इस दो स्रोत से पता चलता है मौर्य साम्राज्य के बारे में हमको जानकारी मिलता है। यहाँ से आपको क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा, ठीक है। अब अगर देखा जाए, और उसके बाद अगर देखा जाए यहाँ पे देखिए, तो पहले ये ये मौर्य साम्राज्य के संस्थापक कौन है? तो मौर्य साम्राज्य के संस्थापक आपको कौन हो जाते हैं? चंद्रगुप्त मौर्य। ये चंद्रगुप्त मौर्य क्या है, जो ये आपको याद होगा नंद वंश के शासक, ठीक है। नंद वंश के शासक आपको याद होगा, नंद वंश का शासक था, नंद वंश का शासक था घनानंद। कौन सा अंतिम शासक कौन थे? घनानंद। इस घनानंद की क्या करते हैं, इस घनानंद को पराजित करने के बाद ये क्या करते हैं, मौर्य साम्राज्य की स्थापना करते हैं, ठीक है। और ये नंद वंश का पहला शासक कौन था? महापद्मनंद नंद वंश का पहला शासक था और ये अंतिम शासक घनानंद का। इसको पराजित करने के बाद क्या करते हैं, चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य साम्राज्य की स्थापना करते हैं, ठीक है। तो यह मौर्य साम्राज्य की संस्थापक थे, पहला पॉइंट ये याद करके रखिएगा। और इनके दरबार में क्या होता है, सेल्यूकस निकेटर से इनका युद्ध होता है। सेल्यूकस निकेटर से जब इनका युद्ध होता है तो ये क्या करते हैं, सेल्यूकस निकेटर इस युद्ध में हार जाता है। तो वो क्या करता है, अपने पुत्री हेलेना से क्या करता है, इनका विवाह करवा देता है, ठीक है। पहला पॉइंट। अब इनके बारे में देखा जाए तो इनके दरबार में जस्ट बताया, इनके दरबार में कौन आए थे, मेगास्थनीज साहब आए थे, जो इंडिका नामक पुस्तक की रचना करते। उसके बाद एक क्या करते हैं, ये अंतिम समय में चंद्रगुप्त मौर्य साहब अंतिम समय क्या करते हैं, जो ये जैन जैन दीक्षा ले लेते हैं, वो किससे लेते हैं, भद्रबाहु से। और अंतिम समय श्रवण बेलगोला में चले जाते हैं, ठीक है। श्रवण बेलगोला में अपना अपना प्राण प्राण क्या करते हैं, त्याग देते हैं, ठीक है।
तो इनके बारे में लिख दिया यहाँ पे देखिए, इनके गुरु का नाम क्या था? भद्रबाहु था। इनका निधन कब होता है? श्रवण बेलगोला कर्नाटक में होता है निधन। दो सौ अंठानवे बीसी में इनका क्या होता है? निधन हो जाता है, ठीक है। अब इनके बारे में देखा, इनका जन्म कब हुआ? तीन सौ तीन सौ चालीस बीसी में इनका जन्म होता है, ठीक है। इनके गुरु का नाम क्या था? चाणक्य या कौटिल्य या विष्णुगुप्त इनको कहा जाता है, ठीक है। अब देखेंगे इससे नंद, ये मौर्य साम्राज्य से पहले कौन सी साम्राज्य? नंद साम्राज्य बताइए दिए, नंद नंद वंश का शासन था। राज्याभिषेक आपको पता, ये मेगास्थनीज इनकी क्या है? इंडिका, इनकी मेगास्थनीज की क्या है पुस्तक? इंडिका है, ठीक है। उसके बाद अगर देखा जाए ये, उसके बाद देखा इनकी पत्नी का नाम क्या था? दुर्धरा और हेलेना। हेलेना का विवाह तो बताइए दिए किस, किस किसके साथ हो? सेल्यूकस निकेटर के पुत्री के साथ इनका विवाह होता है। तो दुर्धरा हेलेना इनका क्या था? इनके पत्नी का नाम था, ठीक है। और इनके जन्म विशाख दत्त, ये मुद्रा राक्षस में क्या कहते हैं, इसको शूद्र बताया गया, चंद्रगुप्त मौर्य को शूद्र बताया, ये भी आपको चर्चा कर दी। इनका निधन कहाँ होता है? श्रवण बेलगोला में क्या होता है? इनका निधन हो जाता है, ठीक है। तो ये याद करके सही, ये इनके बारे में इतना चीज अगर याद कर लेते हैं ना तो चंद्रगुप्त मौर्य से आपका क्वेश्चन, एक भी क्वेश्चन एग्जाम में छूटने वाला नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से आप अगर आप पढ़ते हैं तो किसी भी टॉपिक को पढ़ेंगे ना इस तरीके, अंतिम आप एग्जाम का अंतिम समय बच गया है बउआ, तो आपको देखना होगा जो हम किस टॉपिक को किस हिसाब से पढ़ना है हमको, ठीक है। अब थोड़ी पूरा चंद्रगुप्त मौर्य का जीवनी पढ़ने लगेंगे तो एग्जाम अंतिम समय आपका फेंका जाइएगा आप, ठीक है, कहीं के नहीं रहे, ना घर के ना घाट के, ठीक है। तो इसी प्रकार आप पढ़िएगा तो पूरा इसको आप नोट्स बना लीजिए अच्छे से, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। इनके माता का नाम मुरा था, ये भी याद करके रखिएगा, ठीक। आगे देखिए, अब दूसरे शासक कौन थे? बिंदुसार। अब इनके बेटे चंद्रगुप्त मौर्य के बेटे का नाम क्या रहता है? बिंदुसार। याद रखिए, चंद्रगुप्त मौर्य के बेटे का नाम बिंदुसार। एक बिंबिसार और बिंदुसार में बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं, ठीक है। लेकिन बिंबिसार हर एक वंश का शासक था, ठीक है, लेकिन बिंदुसार चंद्रगुप्त मौर्य के क्या थे? बेटे थे। दूसरे शासक थे बिंदुसार। बिंदुसार बिंदुसार से क्या क्या क्वेश्चन आपको एग्जाम में बन सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए, पहला क्वेश्चन बनेगा, इसके शासनकाल में तक्षशिला में दो विद्रोह होता है। तक्षशिला एक को एक को दबाने का काम सुसीम करता है और दूसरा को दबाने का काम अशोक करता है। कौन करते हैं? अशोक करते हैं। पहले को दबाने का अशोक, दूसरा को कौन दबाते हैं? सुसीम दबाते हैं। उसके बाद क्या है, जो इनके दरबार में सीरिया सीरिया के राजा एंटियोकस क्या करते हैं, एंटियोकस प्रथम के रा, राजदूत आता है डायमेकस। डायमेकस इनके ए, इन, डायमेकस जब आता है दरबार में तो बहुत सारा अंजीर लाता है, ठीक है। और ये जो बिंदुसार है ना, वो दास की भी मांग करते हैं, जो हमको दास यहाँ पे भेजिए। लेकिन क्या होता है, सीरिया का शासक जो होता है वो दास भेजने से मना कर देते, कहता है जो मेरे यहाँ प्रथा नहीं है दास को बेचने का, दास को भेजने का, ठीक है, तो वो मना करता है। अंधी ये अंजीर लाता है, मदिरा लाता है, ये सब इनके दरबार में लाता है। उसके बाद इनका एक उपाधि भी दिया गया है, ठीक है। उपाधि क्या है? अमित्र घात। क्या किया गया है? अमित्र घात की इनको उपाधि भी दिया गया है, ठीक है। तो याद करिएगा, शत्रुओं को मारने वाला इसको कहा जाता है, तो इनका उपाधि एक क्या है? अमित्र घात का है, ठीक है। तो ये बिंदुसार के बारे में, और याद रखिए आजीवक संप्रदाय के थे। किस किस संप्रदाय के थे? आजीवक संप्रदाय, ठीक है। आजीवक संप्रदाय बाद में क्या कर लिए थे? या ग्रहण कर लिए थे, ठीक है। तो इससे क्वेश्चन एक बनेगा, आजीवक संप्रदाय के ये आजीवक ये बिंदुसार किस संप्रदाय के थे? आजीवक संप्रदाय के थे, बाद में ग्रहण कर लिए थे, ठीक है। तो मखलीपुत्र गोसाल जो है इस आजीवक संप्रदाय क्या थे? संस्थापक थे मखलीपुत्र गोसाल, ठीक है, याद करके रखिएगा। तो ये बिंदुसार से आपको इतने क्वेश्चन आपको बन सकते हैं। उसके बाद अगर देखा जाए।
उसके बाद अगर देखा जाए इसका, अब देखिए अशोक के बारे में जान लेते हैं। अशोक, और ये मौर्य वंश का तीसरा शासक कौन था? अशोक। मौर्य वंश के तीसरे शासक कौन थे? अशोक। बहुत सबसे प्रतापी शासक। अगर मौर्य वंश का सबसे प्रतापी शासक देखा जाए तो अशोक को माना जाता है, ठीक है। अब अशोक के बारे में देखा जाए तो 273 से लेकर दो सौ बत्तीस बीसी तक क्या किए थे? शासन किए थे। देखिए दो सौ उनहत्तर में ही क्या होता है, बिंदुसार की मृत्यु हो जाती है। लेकिन क्या होता है, ये दो वर्ष, दो तीन वर्ष ये क्या करते हैं, अपने भाई को मारने में लगा देते हैं, ठीक है। कहा जाता है ये अपने निन्यानवे भाइयों को काट कर क्या रख दिए थे, अगम कुआं में रख दिए थे, ये कहा जाता है, ठीक है। अब उसके बाद क्या कहते हैं, राज्याभिषेक होता है इनका। इनकी माता का नाम क्या था? सुभद्रांगी। पिता का नाम क्या था? बिंदुसार। प्रचलित प्रचलित नाम क्या था? देवान प्रिय इसका नाम था। राज्याभिषेक कब हुआ? दो सौ उनहत्तर बीसी में, और ये चार साल के बाद इनका क्या हुआ? राज्याभिषेक हुआ। अभिलेख, इनके अभिलेख, ये अभिलेख लिखने की परंपरा सबसे पहले किस शासक ने स्टार्ट की? तो अशोक के द्वारा स्टार्ट किया जाता है। और इनका अभिलेख की भाषा क्या थी? प्राकृत भाषा थी, ठीक है। उसके बाद अगर देखा जाए और अभिलेख, ये अभिलेख की लिपि क्या थी? ब्राह्मणी, खरोष्ठी, अरमाइक और यूनानी। इसी ब्राह्मणी लिपि को पढ़ने का काम सबसे पहले कौन किया? जेम्स प्रिंसेप। डायरेक्ट आपको क्वेश्चन बनेगा, जो अशोक के अभिलेख को पढ़ने का काम सबसे पहले कौन किए थे? तो जेम्स प्रिंसेप साहब अशोक के अभिलेख के सबसे पहले पढ़े थे। अशोक का नाम किस अभिलेख में अशोक का नाम अभिलेख मिलता है, ठीक है, किस शिलालेख में? तो ये मौस्की, गुर्जरा, नेट्टूर, उदयगुल में क्या है, अभिलेख में अशोक का नाम क्या मिलता है? अशोक। इससे इतना क्वेश्चन आपको बन सकता है। उसके बाद एक और क्वेश्चन बनेगा जो दो सौ इकसठ बीसी में कलिंग की लड़ाई किए थे, ठीक है, और कलिंग की लड़ाई के बाद ये युद्ध को त्याग कर धर्म को क्या किए थे? अपना लिए थे, ठीक है, एक चीज। और उसके बाद ये बौद्ध धर्म को अपना लिए, ठीक है, पूछ देगा अशोक। और ये अशोक के शासनकाल में क्या होता है? तीसरी बौद्ध संगीति होती है। क्या होती है? तीसरी बौद्ध संगीति अशोक के शासनकाल में ही क्या होती है? होती है तीसरी बौद्ध संगीति। ये भी याद करके सही बच्चे रखेंगे, तीसरी बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में होती है? अशोक के ही शासनकाल में होती है, ठीक है। चलिए अब ये अशोक से संबंधित और कुछ प्रश्न देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे देखिए तीन सौ, तीन सौ चार बीसी में ईसा पूर्व में इनका क्या हुआ था, आपको पाटलिपुत्र में इनका क्या हुआ, जन्म हुआ। दो सौ, उसके बाद राज्याभिषेक दो सौ सत्तर ईसा पूर्व बताइए दिए। इनके पूर्ववर्ती कौन थे? बिंदुसार थे। भाषा क्या थी? ब्राह्मणी, खरोष्ठी, अरमाइक, ये सब भाषा। इनके पुत्र का नाम महेंद्र और संघमित्रा, और इन्हीं को श्रीलंका भेजे थे बौद्ध धर्म की प्रचार करने के लिए श्रीलंका भेजे थे, ठीक है। अब यहाँ पे समाधि इनका कहाँ हुआ? पाटलिपुत्र में हुआ, ठीक है। उसके बाद पुत्री का नाम संघमित्रा था, माता का नाम सुभद्रांगी था, ठीक है। और जीवन संगनी क्या थी? कारुवाकी, कारुवाकी जीवन संगनी थी। पत्नी का नाम कारुवाकी, पद्मावती भी इनकी पत्नी का नाम था। पिता का नाम बिंदुसार था, ये भी याद करेंगे। और अपने राज्याभिषेक के आठवें वर्ष के दो सौ इकसठ बीसी में कलिंग पर क्या कर दिया, आक्रमण कर दिए थे। बहुत ज्यादा नरसंहार हुआ था। इसी नरसंहार से प्रेरित होकर क्या किए, जो उनको इतना दया भाव आया कि वो ये युद्ध को त्याग कर धर्म नीति अपनाए और वहां से क्या किए, ये बौद्ध धर्म अपना लेते हैं और बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार में लग जाते हैं, ठीक है। ये अशोक के बारे में हम कुछ आपको बताए जो आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ से आपको कुछ कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो विभाग और किस विभाग के अध्यक्ष कौन है, यहाँ से क्वेश्चन। तो अशोक के प्रशासन कुछ विभाग, उसके विभाग के अध्यक्ष के बारे में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, उसके इस टॉपिक को हम पढ़ लेंगे तो आपसे इसके क्वेश्चन बने। सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है।
कृषि विभाग के अध्यक्ष कौन थे? तो सीता अध्यक्ष जो था ना, कृषि विभाग के अध्यक्ष होते थे, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन पूछेगा आपको, ये वाणिज्य विभाग के अध्यक्ष कौन थे? तो पन्या अध्यक्ष। उसके बाद मापतोल मापतोल विभाग के अध्यक्ष कौन थे? पोतवा अध्यक्ष। उसके बाद ये टकसाल का अध्यक्ष बहुत इंपॉर्टेंट है, लक्षणा, ये आपको लक्षणा अध्यक्ष इसके टकसाल के क्या थे? अध्यक्ष थे। उसके बाद खान का अकरा अध्यक्ष और विभाग, ये वन विभाग का गोप्य अध्यक्ष, ये सब क्वेश्चन कुछ इंपॉर्टेंट आपको एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। तो ये मौर्य साम्राज्य संबंधित, और उसके बाद हम कुछ ऑब्जेक्टिव आपको देख रहे हैं जो बार बार एग्जाम में आपको पूछे जाते हैं, और यही सब जितने हम आपको बता दिए ना, इतना अगर आप पढ़ लेते तो आपको मौर्य साम्राज्य से या मौर्य वंश एक भी आपको ऑब्जेक्टिव नहीं छूटने वाला है, एक भी चीज आपको टॉपिक सभी चीज क्लियर करके रखिए अंतिम समय में। अब यहाँ पे देखिए कि इसका अभी जस्ट बताया कि शिलालेख में अशोक द्वारा कलिंग विजय का पता चलता है, तो तेरहवें शिलालेख में अशोक के ये दो सौ इकसठ बीसी में हुआ था, इसमें अशोक अशोक के कलिंग विजय का पता चलता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर आपका डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? इसका आंसर डी होने वाला है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे देखिए दो हज़ार ग्यारह में क्वेश्चन पूछा, इंडिका, देखिए कितना बड़ा यह क्वेश्चन पूछा हुआ है। इंडिका की रचना भी जस्ट आपको बताया था, इंडिका की रचना किसके द्वारा किया गया? मेगास्थनीज के द्वारा इंडिका की रचना किया जाता है। तो दो का आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। चौदह और अठारह ये जे जेएससी में, पंद्रह, सत्रह और उन्नीस में क्वेश्चन पूछा हुआ क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। चलिए अगला क्वेश्चन है, तीन नंबर क्वेश्चन अगर देखा जाए, सही बच्चे आंसर भी देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखो अशोक किस वंश का शासक था, तो यहाँ पे दस, चौदह, इक्कीस, बाईस कितना बार क्वेश्चन पूछा है अशोक के बारे में सब चीज लिख दिए। तो अशोक किस वंश का शासक था? तो मौर्य वंश का शासक था अशोक, याद करके रखिएगा। नंद वंश के संस्थापक कौन थे? महापद्मनंद। अंतिम शासक घनानंद को हराकर मौर्य वंश की क्या की गई थी? स्थापना की गई थी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, चौथा नंबर क्वेश्चन, ये जस्ट बताया कौटिल्य की रचना, कौटिल्य की कृति कौन सी है? तो अभी जस्ट बताया अर्थशास्त्र की, अर्थशास्त्र की रचना कौन किए थे? तो कौटिल्य, विष्णुगुप्त या चाणक्य उन्हीं को कहा जाता है। ये मेघदूत, मालविका अग्निमित्र, ऋतु किसकी रचना है? कालिदास की रचना है। कालिदास किसके दरबार में थे? चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में, नवरत्न में शामिल थे, ये भी याद करके रखिएगा। दो हज़ार पंद्रह में यह क्वेश्चन पूछा हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये कालिदास है, ये ये कौन है? कौटिल्य, कालिदास नहीं है, कौटिल्य जी है, ठीक ना। अब देखिए पांचवा नंबर क्वेश्चन, प्राचीन भारत में अभिलेख की शुरुआत, अभी जस्ट आपको पता है अभिलेख लिख, लिखने की शुरुआत किसके किसने की थी? तो अशोक के द्वारा किया गया था। सबसे पहले अशोक के अभिलेख को पढ़े कौन? जेम्स प्रिंसेप साहब अठारह सौ सैंतीस में पढ़ते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर अशोक हो जाएगा, पांच का आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, मौर्य काल के टकसाल, अभी बताएं टकसाल का अध्यक्ष कौन होता है? टकसाल का अध्यक्ष कौन होता है? तो आपको जस्ट बताया टकसाल का अध्यक्ष कौन, लक्षणा अध्यक्ष टकसाल का क्या होता है? अध्यक्ष होता है। तो इसका आंसर क्या होगा? डी इसका आंसर होने वाला है, ठीक है। अगला क्वेश्चन सात नंबर क्वेश्चन, धम्म महामात्रों की नियुक्ति किसने की थी? देखिए बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार करने के लिए अशोक ने कुछ अधिकारी को नियुक्त किए थे, उसे उसे बोलते धम्म महामात्र, ठीक है। तो ये धम्म महामात्र की नियुक्ति किसने किए थे? अशोक साहब के द्वारा किया गया था। इसका आंसर क्या होगा? बी इसका राइट आंसर होने वाला है। क्या होगा? बी इसका राइट आंसर होने वाला है। ये रहा आठवां नंबर क्वेश्चन, मौर्य साम्राज्य का प्रथम शासक अभी जस्ट बताया चंद्रगुप्त मौर्य साहब घनानंद को हरा के मौर्य वंश की क्या करते हैं? स्थापना करते हैं। तो चंद्रगुप्त मौर्य साहब इसका अंतिम अंतिम समय में जैन धर्म को क्या करते हैं, अपनाते हैं, ठीक है। चलिए, और संलेखना विधि से कर्नाटक में इनकी क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है, ठीक है। चलिए ये हो गया पंद्रह में और बीस इक्कीस में क्वेश्चन पूछा हुआ है। अशोक के अभिलेख किस भाषा में, अभी जस्ट आपको बताए थे प्राकृत भाषा में अशोक के अभिलेख है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, नौ का आंसर आपका डी होने वाला है। और ये रहा दसवां नंबर क्वेश्चन, देखिए अशोक के अभिलेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा था, किसने पढ़ा, जेम्स प्रिंसेप साहब के द्वारा पढ़ा गया, अभी जस्ट बताया, तो दस का आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, ठीक है। दस का आंसर क्या हो जाएगा, डी। ये रहा ग्यारह नंबर क्वेश्चन, मौर्य साम्राज्य में सीता अध्यक्ष किस विभाग का प्रधान, अभी बहुत बार ये भी क्वेश्चन पूछा गया, सीता अध्यक्ष, सीता अध्यक्ष जस्ट बताएं कृषि विभाग। क्या और एक एक चीज याद रखिएगा, ये कैसे याद रखिएगा आप, सीता सीता जी कहाँ से निकलते हैं, तो हल चलाते वक्त क्या है निकलते हैं खेतों से, तो ये इसका नाम याद है, सीता जी कहाँ से निकलते हैं, कृषि करते वक्त, तो इसका आंसर क्या होगा, सीता अध्यक्ष क्या कृषि विभाग के अध्यक्ष है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कर रहा है, ग्यारह बारह, ये ग्यारह क्वेश्चन आपका था, ठीक है, ग्यारह क्वेश्चन देखिए सभी शॉर्ट हम आपको जो भी शॉर्ट टॉपिक था वो सभी करवा दिए, सभी शासक के बारे में बता दिए, जो भी आपको क्वेश्चन पूछा था सभी चीज आपको बता दिए। तो इस तरीके से अगर आप पढ़ते हैं अंतिम समय में तो आपको टॉपिक बाय तो आपका सभी चीज आपका क्लियर हो जाएगा, आपका सिलेबस भी खत्म हो जाएगा और आपको पता भी, और सभी जितने भी टॉपिक आपका रिवीजन हो जाएगा अंतिम समय में, ठीक है। इसी तरह अभी रोज आएगा ये सात बजे आपका, इसी तरह हर एक हर एक सब्जेक्ट में आएंगे आपका, पॉलिटिकल साइंस, इकोनॉमिक्स या हिंदी, इंग्लिश जो भी है सभी सब्जेक्ट में आपका इसी तरह से क्लास प्रत्येक सात बजे आएगा। तो सभी बच्चे सात बजे प्रत्येक क्लास कीजिएगा ताकि आपको एग्जाम समय में ना, अंतिम समय में ना आपको ए, पर थोड़ा भी परेशानी नहीं हो तैयारी करने में, ठीक है। और ये क्लास कैसा लगा, इस तरह क्लास आपको चाहिए कि नहीं चाहिए जल्दी से बता देंगे कमेंट बॉक्स में, क्लास कैसा लगा, ठीक है, जरूर बताइए कमेंट बॉक्स में। और ऐसा क्लास आपको चाहिए या नहीं चाहिए, ठीक है, ये भी बताइएगा। जैसे हाँ सर ऐसा क्लास सभी सब्जेक्ट में दीजिए, कौन कौन सब्जेक्ट में आपको चाहिए वो भी बताइएगा, और किस किस टॉपिक में क्लास चाहिए, ठीक है, टॉपिक जरूर लिखिएगा क्योंकि आप ही को पता होगा जो आपको किस टॉपिक में आपको प्रॉब्लम है, किस टॉपिक में आपको कंफ्यूजन है, वो बताइएगा कमेंट बॉक्स, तभी हम आपको टॉपिक वाइज ला पाएंगे, ठीक है। तो आप बताइएगा आपको किस टॉपिक में आ, किस टॉपिक पर आपको क्लास चाहिए, किस टॉपिक में आपको कंफ्यूजन है, उस टॉपिक पर आपको प्रत्येक दिन सात बजे क्लास ला के देंगे ताकि आपका अंतिम समय में सभी सभी टॉपिक क्या हो सके, क्लियर हो सके, ठीक है। और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना सही बच्चे नहीं भूलिएगा, कमेंट जरूर कर दीजिएगा क्लास, एक प्यारा प्यारा कमेंट जरूर कीजिएगा। और अगर कोई सवाल में कंफ्यूजन भी हो तो वो भी आप डालिएगा, जहां सर इस इस टॉपिक में हमको कंफ्यूजन है जो आप बता दीजिए, तो हम आपको सभी चीज आपको बता देंगे, ठीक है। तो कमेंट करना नहीं भूलिएगा और शेयर जरूर कर दीजिए, सभी बच्चों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा ताकि वो सब बच्चे अपनी तैयारी को जबरदस्त बना सके अंतिम समय में, ठीक है। तो हम लोग फिर, और जो नए बच्चे हैं वो सब्सक्राइब, जो पहली बार देख रहे हैं, जो हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए, तो कम से कम सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा आप चैनल। अब अगर आपको अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब कीजिएगा, नहीं अच्छा लगता है तो कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को। हम लोग फिर मिलते हैं अगले क्लास में। सही बच्चे को दिल से धन्यवाद।